Hi guys, welcome back to the channel. So अभी आपको टाटा फेस्टिवल ऑफ कार्स में काफ़ी सही ऑफर्स दे रहा है और आज अपने पास टाटा सफारी है। यहाँ पे आपको अप टू 1.8 लाख का प्राइस रिडक्शन मिलने वाला है और आज जो अपने पास इसका वेरिएंट है ना, ये proper value for money variant है। यहाँ पे आपको डार्क एडिशन मिलेगा, प्रॉपर फीचर्स मिलेंगे। सो, कौन सा वेरिएंट है अभी अपन उसके बारे में बात करेंगे and also will talk about the offer. But before we start, special thanks to FRONTIER MOTOCORP for helping me out. और आपको टाटा का कोई प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, you can contact them. Let's start with the video. Start करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ये कौन सा वेरिएंट है टाटा सफारी का। सो ये है pure plus S dark edition. ये प्योर फैमिली से आता है, बट ये प्योर फैमिली का टॉप एंड वेरिएंट है और यहाँ से आपका डार्क एडिशन स्टार्ट होता है। सो ये डार्क एडिशन का बेस मॉडल है और यहाँ पे आपको इतनी तगड़ी चीज़ें मिलने वाली हैं। सबसे पहले अगर मैं ऑफ़र के बारे में बात करूँ, सो अब आपको टाटा सफारी में अप टू 1.8 लाख का प्राइस रिडक्शन मिलने वाला है। ऑफ़र नहीं है, डिस्काउंट नहीं है, प्राइस रिडक्शन है, जिसकी वजह से आपकी इंश्योरेंस कॉस्ट, आरटीओ सब कुछ अफेक्ट होगा। सो अब आपको ये गाड़ी कम प्राइस में मिलने वाली है, which is a very good thing. और प्राइस के बारे में बात की जाए, सो अब टाटा सफारी स्टार्ट होती है फ्रॉम 15.49 लाख एक्स शोरूम। और आज जो अपने पास वेरिएंट है ना, pure plus S dark edition, इस पर्टिकुलर वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस है 19.29 लाख एक्स शोरूम। सो पहले से यार प्राइस कम हो गया है, जिसकी वजह से आरटीओ, इंश्योरेंस सब आपको कम लगने वाला है, which is a very good thing. अब यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ें मिल रही हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले फ्रंट से तो यार आप लोग मेरे को बताओ, टॉप मॉडल है, बेस मॉडल है, क्या है? एकदम टॉप मॉडल दिखता है यार। <laughs> सो बहुत सही है। यहाँ पे आपको कनेक्टेड डीआरएल्स मिलेंगे। उसके बाद न्यू टाटा का एम्बलम है, ये पूरा ब्लैकआउट आपको मिलने वाला है ग्लॉस ब्लैक में। उसके बाद projector setup with LED lights और यहाँ पे आपको सफारी का बैच मिलेगा और ये सब भी आपको पूरा ब्लैक मिलने वाला है। सो एकदम टॉप मॉडल जैसा दिखता है, एकदम बढ़िया। एंड अब अपन चलते हैं इस गाड़ी के इंजन की तरफ। सो अभी भी मेरे को लगता है कि टाटा या सफारी में पेट्रोल इंजन क्यों नहीं ऑफर कर रहा है। आपको XUV 700 में पेट्रोल इंजन मिलता है, बट यहाँ पे कोई भी पेट्रोल का ऑप्शन नहीं है। अभी भी आपको यहाँ पे 2 लीटर क्रायोटेक डीजल इंजन मिलेगा। ये प्रोड्यूस करता है 170 PS and 350 NM का टॉर्क। इसमें आपको मैनुअल या फिर ऑटोमेटिक दोनों ऑप्शंस मिलेंगे। बाकी ये इस गाड़ी का इंजन बे हुड तो यार काफ़ी भारी है, इसको 2-3 बार उठा के अच्छा वर्कआउट हो जाएगा। सो <laughs> हाइड्रोलिक स्ट्रट्स देना चाहिए। बाकी यहाँ पे आपको इंसुलेशन मिल जाएगी। Build quality and all is very good because this is the safest car we have in India. So proper 5 star safety rating है, so that is very good. And अब अपन आते हैं इस गाड़ी के साइड प्रोफाइल की तरफ।
साइड से भी यार अगर आपने पुरानी वाली टाटा सफारी देखी है ना, मतलब जो इससे पहले आती थी बिफोर द फेस लिफ्ट, तो एकदम सेम दिखती है यार। वहाँ पे जो आपको टॉप मॉडल मिलता था वो ये है, अलॉयज वगैरह एकदम same and also it's looking very good, proper blacked out है और ये सब काफ़ी बढ़िया लग रहा है। बाकी अपन चलते हैं इस गाड़ी के व्हील्स की तरफ। सो यहाँ पे आपको डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिलेंगे। अब डायमंड कट कैसे हैं, ये प्रॉपर वो वाला नहीं है एकदम सिल्वर कलर, इसको भी डार्क कलर में दिया गया है और ये ब्लैक है। सो एकदम डार्क आपको यहाँ पे व्हील्स मिलने वाले हैं, which is looking very good. Profile के बारे में बात की जाए so it's two thirty five by sixty five R seventeen, so सत्रह इंच के बड़े व्हील्स हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लैडिंग, यहाँ पे सफारी, यहाँ पे हैश टैग डार्क, उसके बाद टर्न सिग्नल्स, ये सब कुछ आपको ब्लैक मिलेगा। उसके बाद ऊपर की तरफ आपको roof rail, shark fin antenna, पीछे की तरफ ये हल्का सा स्पॉइलर। एंड अब अपन आते हैं इस गाड़ी के रियल लुक की तरफ। रिया से यार जो प्रेजेंस है ना, लाइक ये जो हाइट आपको यहाँ पे मिलती है ना, बिकॉज ऑफ दिस हाइट इस गाड़ी को एक अलग प्रेजेंस मिलती है। रोड में आपको एकदम अलग दिखेगी, अलग इसको रोड प्रेजेंस मिलती है। So that is very good. So proper height वगैरह है जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी ऊपर की तरफ आपको high mount stop lamp, rear wiper washer, defogger, यहाँ पे आपको लायन मिलेगा और लायन की वाइफ, लायन के बच्चे। So that is very good. उसके बाद कनेक्टेड एलईडी टेल लाइट्स हैं जो कि काफ़ी बढ़िया लगती हैं। उसके बाद rear camera with rear parking sensors and all of this looks very good. और ये पूरा आपको ब्लैक मिलने वाला है। सो ये है इस गाड़ी का एक्सटीरियर। आपको कैसा लग रहा है do tell me in the comments. है ना, अपन चलते हैं इस गाड़ी के बूट स्पेस की तरफ। सो, इस वाले वेरिएंट में आपको पावर टेलगेट नहीं मिलेगा, बट ठीक है, बटन दबाओ खुल जाता है, कौन सी बड़ी बात है। और यहाँ पे आपको अगर मैं सीटिंग कैपेसिटी के बारे में बात करूँ ना, अगर आपको एक प्रॉपर सेवन सीटर गाड़ी चाहिए so Tata Safari is your best option, because यहाँ पे आपको जो थर्ड रो मिल रही है ना, यहाँ पे आप प्रॉपरली अडल्ट्स को बैठा पाओगे। The space here is very good, ज़्यादा नीचा पोजिशन नहीं बनती है, आराम से आप बैठ पाओगे। So this is a properly usable third row. अगर आपको एक प्रॉपर सेवन सीटर गाड़ी चाहिए ना, Tata Safari is your best option at this price point. So बहुत अच्छा आपको थर्ड रो में एरिया मिलेगा। उसके बाद एसी वेंट्स मिलेंगे, वहाँ पे blower control, net and all, यहाँ पे अपने पास USB type C. So proper आपको यहाँ पे एमिनिटीज़ मिलने वाली है। ऊपर की तरफ लाइट भी है। So proper seven seating capacity है। उसके बाद अगर आपको फोल्ड करना है सीट को और इसको बूट की तरह यूज़ करना है तो फिर तो आपको यहाँ पे इतना अच्छा एरिया मिलेगा। बाकी with all the rows up उतना एरिया नहीं है, सिर्फ इतना सा एरिया मिलता है। सो वहाँ पे उतना बढ़िया मामला नहीं है, बट अगर आप सीट को फोल्ड कर दो तो फिर आपको काफ़ी अच्छा एरिया मिलेगा। और अगर आपको सेवन सीटर की तरह यूज़ करना है, you can do that very easily with this vehicle. So एक बढ़िया बात है। उसके बाद यहाँ पे आपको टूल किट मिलेगी, पंचर रिपेयर किट मिलेगी। So that is very good. So ये था इस गाड़ी का बूट स्पेस बाकी यार ब्लैक कलर में कितनी सुंदर दिखती है, <laughs> एकदम दिल आ जाता है। एंड अपन चलते हैं अंदर की तरफ। सबसे पहले ये पूरा ब्लैक्ड आउट है, सो ऑल ब्लैक। उसके बाद इंटीरियर आपको पूरा ब्लैक मिलेगा, सो एवरीथिंग इज़ ब्लैक। यहाँ पे आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिलेगी। उसके बाद साइड पैसेंजर्स के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेगा, आइसोफिक्स माउंट्स हैं। यहाँ पे भी आपको फैब्रिक फिनिश मिलेगी। उसके बाद विंडो कंट्रोल्स ये आपको डार्क क्रोम में मिलेगा, door pockets are good enough. अब आगे वाली सीट मैंने अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट करी है, मेरी हाइट है सिक्स फीट। चलते हैं अपन अंदर की तरफ। स्पेस के मामले में यार यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है, I have very good space. नीचे भी काफ़ी अच्छा एरिया है, under thigh support is also good. If I want तो मैं अपनी सीट को और पीछे या फिर आगे कर सकता हूँ, so that can be done. And उसके बाद अगर मैं हेडरूम के बारे में बात करूँ, सो हेडरूम यार कोई दिक्कत नहीं है, एकदम कंफर्टेबल एरिया है। एंड ऑल्सो मैं सीट को रिक्लाइन कर सकता हूँ, so I can recline the seat and I can be more comfortable. और हेडरूम वगैरह यार बहुत अच्छा है। सो यहाँ पे आपको प्रॉपर कंफर्टेबल फीलिंग आने वाली है। And also compare to the person sitting in front, मैं हल्का ऊपर हूँ तो मेरे को आगे भी दिख रहा है, साइड में भी दिख रहा है, सो क्लॉस्ट्रोफोबिक फीलिंग बिल्कुल भी नहीं है। Even though the interior is fully blacked out, still उतना क्लॉस्ट्रोफोबिक आपको यहाँ पे फील नहीं होने वाला है। उसके बाद यहाँ पे आपको लाइट मिलेगी। उसके बाद नॉर्मल सा हैंडल है, ये बेटर हो सकता था। उसके बाद एडजस्टेबल सीट बेल्ट्स हैं, यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिलेंगे। उसके बाद अगर मैं चाहूँ तो ऐसे करके मैं बॉस मोड का यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पे आपको मैनुअल बॉस मोड मिलता है, सो आप सामने वाले को बोल सकते हो कि तेरे को जगह नहीं दूंगा, मैं फैल के बैठूंगा और फिर आपको यहाँ पे इतना अच्छा एरिया मिलेगा। सो मैनुअल आपको यहाँ पे बॉस मोड मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा एरिया है, यूएसबी टाइप सी, सेंटर में हम्प है, but looking at the width of this vehicle, यहाँ पे आप दो अडल्ट और एक बच्चे को आराम से बैठा लोगे। एंड इफ़ यू वांट तो तीन अडल्ट भी बैठ सकते हैं, दैट कैन बी डन। उसके बाद the glass area and all is very good. Centre में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, बट ठीक है, कंफर्टेबल सीटिंग है, सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल हैं, AC vent and all, so all of that is very good. बाकी अपन चलते हैं आगे की तरफ। <clears throat> सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी का की फॉब दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आपको पुराना वाला की फॉब मिलेगा। अब मेरे को लगता है कि यहाँ पे आपको टाटा कर्व वाला की फॉब मिलना चाहिए, वो काफ़ी सही है, बट ये भी ठीक है। यहाँ पे आपको ब्लैक्ड आउट फिनिश मिलेगी। उसके बाद lock unlock, boot release and follow me, so that's there. उसके बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट सेंसर्स हैं। स्टार्ट करते हैं इसके डोर से। सो सबसे पहले यहाँ पे आपको ओ आर वी एम कंट्रोल्स मिलेंगे। उसके बाद चारों power windows, fabric finish, door pockets are good enough. यहाँ पे आपको अम्ब्रेला होल्डर भी मिलेगा। उसके बाद इंजन स्टार्ट स्टॉप, ये पूरा डिज़ाइन एंड ऑल। उसके बाद हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट है, so that is good. And अपन चलते हैं अंदर की तरफ।
अब जैसे ही आप इस कार के अंदर बैठेंगे आपको काफ़ी प्रीमियम फीलिंग आने वाली है, but at the same time काफ़ी स्टेल्दी फीलिंग भी आएगी, because everything has been blacked out. ये ब्लैक है, ये ब्लैक है, ये ब्लैक है, सब कुछ ब्लैक है। And at the same time ये सब आपको सॉफ्ट टच मिलता है, स्टिचिंग एंड ऑल, ये पूरा ग्लॉस ब्लैक में पैनल है। सो प्रीमियम फीलिंग भी है, स्टेल्दी वाइब्स भी हैं। बाकी यहाँ पे क्या क्या है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील है in this dual finish, same like Land Rover, Range Rover. उसके बाद यहाँ पे आपको इल्यूमिनेटेड लोगो मिलेगा। उसके बाद cruise control, then we have multimedia controls. यहाँ पे आपको auto headlamps, rain sensing wipers, so ये सारी चीज़ें मिलेंगी। उसके बाद स्टेयरिंग में आपको टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों एडजस्टमेंट्स मिलने वाले हैं, जो कि एक बढ़िया बात है। एंड अब अपन आते हैं इस गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ। सो ये 10.25 इंचेस की स्क्रीन है। इसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, जैसे कि डी एफ लेवल, उसके बाद T P M S, power torque, G meter, service reminder, उसके बाद नेविगेशन। अगर आपको यहाँ पे नेविगेशन नहीं देखना है तो आप यहाँ पे ला सकते हो, so that can be done. उसके बाद media, then we have drive next, notification, settings, trip A, trip B, instant fuel economy. और बढ़िया दिखता है यार, आप इसका व्यू वगैरह भी चेंज कर पाओगे। सो काफ़ी सही है, एकदम बढ़िया डिस्प्ले है, clarity is very good, so वो बहुत सही है। उसके बाद ये आपको हार्ड प्लास्टिक मिलेगा, बट यहाँ पे सॉफ्ट टच है। यहाँ पे आपको 10.25 इंचेस का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलने वाला है। इसमें आपको wireless Android Auto and Apple CarPlay मिलेगा। ये हल्का सा छोटा है compare to the top end variant, but ठीक है, it's good enough, it looks good, एकदम फ्लोटिंग सा है, सो बढ़िया लगता है। एंड इसका touch response and all is very good, आराम से आप इसको यूज़ कर लोगे। यहाँ पे आपको मल्टीपल चीज़ें मिलने वाली हैं, जैसे कि क्लाइमेट की setting, drive next, park assist, उसके बाद सेटिंग्स में आपको और चीज़ें देखने को मिलेंगी। अगर मैं आपको इसका रियर कैमरा दिखाऊं, camera quality is very good यार। यहाँ पे आपको अडेप्टिव गाइडलाइंस मिलती हैं, सो कैमरा क्वालिटी बहुत सही है। सो बढ़िया सिस्टम है, उतना बड़ा नहीं है बट ठीक है, ऐसा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद यहाँ पे आपको डार्क क्रोम मिलेगा, then we have automatic climate control. और ये पूरा डिस्प्ले, मतलब <laughs> डिस्प्ले नहीं है, टच सेंसिटिव पैनल है, तो ये पूरे ब्लैक्ड आउट आपको पैनल में मिलेगा। अब बहुत से लोग बोलते हैं कि एकदम से हाथ लग जाएगा तो कोई चीज़ एक्टिवेट हो जाएगी, वो एक दिक्कत है। अगर एकदम से कुछ लगता है तो थोड़ी दिक्कत तो होगी, बट ये बढ़िया भी लगता है, देख के आपको इसको मज़ा भी आने वाला है। So it's a compromise between beauty and practicality, so that's something. बाकी यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, यहाँ से आप बूट ओपन कर पाएंगे। उसके बाद लॉक अनलॉक, उसके बाद आपको यूएसबी टाइप सी, यहाँ पे थोड़ा सा एरिया मिलेगा। Then we have eco, normal and sport mode. और यहाँ पे आपको तीन टेरेन के मोड्स मिलेंगे, नॉर्मल, Then we have the wet road and then we have rough road. So normal और अपने के दो मोड्स हैं, सो दैट्स देयर। उसके बाद ये आपका गियर लीवर है, यहाँ पे भी आपको डार्क क्रोम, ये piano black, so all of that is looking good. उसके बाद एयरक्राफ्ट स्टाइल हैंड ब्रेक मिलेगा, यहाँ पे दो बड़े बड़े कप होल्डर्स हैं, सेंटर में अपने पास आर्मरेस्ट है विद दिस फैब्रिक फिनिश, और इसके अंदर आपको 12 वोल्ट, यूएसबी, टाइप सी, इतनी सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, सो दैट्स वेरी गुड। उसके बाद ग्लव बॉक्स के अंदर भी आपको आप काफ़ी अच्छा एरिया मिलेगा, कंपार्टमेंट वगैरह भी है, सो वो एक बढ़िया बात है। उसके बाद मैनुअली डिमिंग IRVM है, यहाँ पे मेरे को लगता है कि अब ऑटो डिमिंग दे देना चाहिए, बिकॉज काफ़ी कम प्राइस की गाड़ियों में आजकल आपको ऑटो डिमिंग मिल रहा है, तो दैट कैन बी डन। उसके बाद यहाँ पे सिर्फ एक, अ, टिकट होल्डर है, ये पूरा आपको ब्लैकड आउट मिलेगा। उसके बाद लाइट्स एंड ऑल, उसके बाद यहाँ पे कुछ भी नहीं है यार, यहाँ पे एक मिरर तो देना चाहिए था, ये तो ज़्यादा कॉस्ट कटिंग हो गई। बाकी यहाँ पे आपको फुल पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी यार, वहाँ तक ओपन होती है और बहुत बड़ी सनरूफ है, मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। बाकी compare to the adventure variant यहाँ पे आपको मूड लाइटिंग नहीं मिलेगी, जो यहाँ पे लाइट है ना वो आपको नहीं मिलने वाली है, उसके लिए आपको एडवेंचर वेरिएंट के साथ जाना पड़ेगा। बाकी फुल पैनोरामिक सनरूफ है, just look at the opening area, कितना बड़ा एरिया है यार, मज़ेदार। बाकी अब बात करते हैं इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स के बारे में। सो यहाँ पे आपको 6 air bags, ABS, EBD, traction control, vehicle stability control, hill start assist और 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग मिलती है। सो सेफ्टी वगैरह के मामले में कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉपर सेफ कार है, the safest car we have in India, so that's very good. बाकी अब बात करते हैं कि आपको ये वाला वेरिएंट लेना चाहिए कि नहीं। गाइस अकॉर्डिंग टू मी अगर आपको एक प्रॉपर 7 सीटर गाड़ी चाहिए जिसमें आपको प्रॉपर 7 सीटिंग कैपेसिटी मिले, एक बहुत अच्छा डीजल इंजन मिले, काफ़ी अच्छे फीचर्स मिले और एकदम प्रीमियम इंटीरियर मिले, फिर मैं कहूँगा आपको टाटा सफारी के साथ ज़रूर जाना चाहिए, बिकॉज इतनी सही है यार। और अभी आपको यहाँ पे अप टू 1.8 लाख का प्राइस रिडक्शन भी मिलने वाला है। सो अच्छा ऑफर है, अच्छा डिस्काउंट है, इतनी प्रीमियम गाड़ी है। बाकी ये मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि टाटा को यार जो अपना मतलब इनकी दिक्कतें आ रही है ना लाइट को लेके, इलेक्ट्रिकल्स को लेके, उन पे ज़रूर काम करना चाहिए, बिकॉज कस्टमर्स अगर सेटिस्फाइड नहीं रहेंगे तो दिक्कत वाली बात है। तो वहाँ पे मतलब थोड़ा ध्यान देना चाहिए। गाड़ी अच्छी है बट जो ये इलेक्ट्रिकल इश्यूज आ रहे हैं उन पे थोड़ा ध्यान दें तो बढ़िया रहेगा। बाकी आपको एक ऐसा लगा do tell me in the comments. और thanks for watching guys, hope you like this video. इसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट डाउन बिलो आपको कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो, बाय।